आज का जो ये लेक्चर है, ये है myth and characters of Oedipus Rex and Oedipus at Colonus and Antigone. अब ये तीन प्लेस का इकट्ठा क्यों करेक्टर्स और मिथ को इकट्ठा किया हुआ है? क्योंकि ये तीनों आपस में इंटरलिंक्ड हैं और आप कह सकते हैं कि ये पार्ट लाइक जैसे एक ड्रामे के अंदर स्टोरी का वन पार्ट आता है, सेकंड ये तो बिल्कुल पार्ट्स में है, क्योंकि जो कैरेक्टर्स एडिपस रेक्स में हैं वही एडिपस कलोनस में हैं और उन्हीं की स्टोरी कंटिन्यू होती है एंटिगनी में। अब ये करेक्टर्स की लिस्ट है जो मैंने चार्ट बनाया है। आप इसके लिए आ, मुझे कह सकते हैं, मैं आपको इसको स्क्रीनशॉट भी भेज सकती हूँ या आप इसको मतलब जिस तरह मैं बता रही हूँ साइड बाय साइड इसको आप ड्रॉ ख़ुद भी कर सकते हैं। सबसे पहले कैडमस का नाम है, he is like founder of the city Thebes. अब द पॉइंट इज़ दैट ये स्टोरी के अंदर नहीं है, लेकिन हमें यहाँ से ये पता चल रहा है कि ये true owners of the city हैं। कैडमस जो था वो first founder of the city है, पॉलीडोरस है उसका बेटा, लेब्डकस है उसका बेटा और जो है लुइस वो उसका बेटा है। स्टोरी स्टार्ट होती है लुइस, किंग लुइस की शादी होती है जोकेस्टा से, ठीक है। जब इनकी शादी होती है तो इनका बेटा होता है इडिपस। उसके बाद जो किंग एडिपस या बेबी प्रिंस होता है उसको अडॉप्ट कर लेते हैं पॉलीबस एंड मेरो मिरोप, ठीक है। लेकिन ये जो उनसे हैं दोनों king and queen Corinth state के किंग एंड क्वीन हैं, ठीक है। उसके बाद मिस्टेकनली एडिपस शादी कर लेता है अपनी मदर जोकेस्टा से, ठीक है, और उनकी यूनियन से जोकेस्टा और एडिपस के चार बच्चे होते हैं। इसमीनी एक बेटा है डिफेंडर ऑफ थीब्स, जो बेटा है द डिफेंडर ऑफ थीब्स उसका नेम इटिकुलस है, इसको ये टाइटल मिलता है बाद में। पॉलिनीसियस है बेटे का नाम और इसकी शादी दूसरे स्टेट की किंग की बेटी से होती है और उस स्टेट का नाम आर्गिव है, ठीक है। और एक और बेटी है एंटिगनी जिसके नाम पे पूरा लाइक दिस ये तीसरे वाला प्ले है। एक और बहुत इम्पॉर्टेंट करेक्टर है वो है इसके अंदर ब्लाइंड प्रॉफिट का तिरेसियस। तिरेसियस जो है ये बार बार डिफरेंट टाइम्स में आता है तीनों प्लेस के अंदर। उसके बाद एक जोकेस्टा का ब्रदर है क्रियॉन और वो कुछ टाइम के लिए इसके अंदर लास्ट में किंग बनता है, तो उसका बहुत इंपॉर्टेंट करेक्टर है। उसकी शादी हुई हुई है यूरिडिस के साथ और उसका बेटा है हेमन, ठीक है। ये हेमन और एंटिगनी आपस में like they love each other, तो ये भी इम्पॉर्टेंट करेक्टर है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। मैं इसको एक दफ़ा स्टिल कर देती हूँ। ओके, सबसे पहले हम आते हैं story outline जो Oedipus Rex की है। उसके अंदर हमें सोफोक्लीस का ये प्ले लिखे हुए हैं तीनों, और ये उसका मास्टरपीस है, ठीक है। इवन ये इतना इम्पॉर्टेंट है कि इसको एरिस्टोटल ने पोइटिक्स अपनी बुक के अंदर भी एडमायर किया है और इसके रेफरेंस और एग्जाम्पल्स दिए हैं, क्योंकि ये कह सकते हैं मास्टरपीस है ग्रीक ट्रेजेडी का, ठीक है। स्टोरी स्टार्ट कहाँ से हो रही है? एडिपस है the king of Thebes and husband of Jocasta, ठीक है। ये कैरेक्टर्स मैं मेंशन कर चुकी हूँ। एडिपस को पता चलता, चलता है, learns from the Delphic oracle. अब डेल्फिक ओरेकल क्या है? ये एक उनकी रिलीजियस जगह है, या मतलब कह सकते हैं जैसे आ, हम लोगों के मुस्लिम्स के नजूमी होते हैं और वो बताते हैं कुछ, और लेकिन वहाँ पे जैसे हिंदुओं के पेशीन गोइयाँ करते हैं और मतलब फ्यूचर बताते हैं, ये उस तरह का रिलीजियस उनका था ग्रीक का। उन्होंने डेल्फिक ओरेकल ने बताया है that plague is fallen on the city because of the murderer of King Louis is still present in the city. अब किंग लुइस कौन था? जोकेस्टा का पिछला हस्बैंड था, और ओरेकल ने ये बताया है कि पूरी सिटी के ऊपर प्लेग का अजाब इसलिए आया है क्योंकि उसका किंग लुइस का मर्डर मर्डरर जो है अभी तक सिटी में है। जो ईडीपस है हिमसेल्फ परस्यूज the inquiry. अब उसको खुद बहुत ज़्यादा हो गया है कि ऐसा कैसे हो रहा है मेरी स्टेट में, और उसने बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेना शुरू कर दिया है। Calls everyone who have any knowledge of the matter. जो किंग लुइस के मर्डर के टाइम पे जो जो लोग थे उनको, जिनको भी थोड़ी बहुत नॉलेज थी, उन सबको उसने बुला लिया है। थीरियस uh, जो है ये ब्लाइंड प्रॉफिट, उसने रिफ्यूज़ किया है टू डिस्क्लोज। उसने क्या किया है, बताने से मना कर दिया कि मैं कुछ भी नहीं बताऊंगा। अब क्या हुआ है, किंग एडिपस को गुस्सा आ गया on accusing of plotting with Creon against him. Then he partly reveals the fact Oedipus killed Laius. जब किंग एडिपस उसको थीरियस ब्लाइंड प्रॉफिट को ब्लेम करता है कि तुम क्रियॉन से मिलके मेरे ख़िलाफ़ कुछ प्लानिंग कर रहे हो, और उसको तब बहुत मुश्किल से जो ब्लाइंड प्रॉफिट है अपनी जान बचाने के लिए सिर्फ ये बताता है कि ईडीपस ने ही किंग लुइस को मारा है।
जो एडिपस है ब्लेम्स क्रियॉन फॉर प्लॉटिंग, वो उसकी ब्लाइंड प्रॉफिट की बात पे यकीन नहीं करता और वो ये सोचता है कि जो क्रियॉन है उसने मेरे ख़िलाफ़ ये प्लानिंग की है। क्रियॉन कौन है? उसकी वाइफ जोकेस्टा का भाई है। Oedipus gets disturbed by Jocasta's description of the death of King Laius. अब क्या है, इडिपस परेशान हो जाता है जब जोकेस्टा बताती है कि इस इस तरह मर्डर हुआ था, वो सारी डिस्क्रिप्शन बताती है किस जगह पर हुआ था, मारने वाले कौन कौन थे, क्योंकि इडिपस ने भी वहाँ पे एक मर्डर किया होता है। But Oedipus is son of Polybus king of Corinth. लेकिन इडिपस इसी बात, इसी कॉन्फिडेंस के अंदर है कि मैं तो पॉलीबस का बेटा हूँ जो किसी और स्टेट का लाइक किंग है। उसी टाइम पे a messenger comes from Corinth to announce the death of Polybus. ठीक है, उसी टाइम एक पैगाम लेकर आता है आदमी और बताता है किंग पॉलीबस की डेथ हो गई है और वो लाइक एडिपस को वापस लेकर जाना चाहता है क्योंकि वो किंग पॉलीबस की जगह को ले सके और वहाँ का किंग बन सके। Oedipus he wouldn't return as oracle said he will marry his own mother. तो ईडीपस को लाइक ओरेकल से लाइक जिस तरह उनके नजूमियों ने बताया था कि वो अपनी मदर से शादी करेगा, इसलिए तो वो अपनी स्टेट छोड़कर आया था जहाँ पे वो लाइक एज अ प्रिंस रह रहा था। तो ईडीपस ने कहा कि मैं वापस नहीं जाऊँगा क्योंकि उसके लिए मुझे ओरेकल ने बताया था कि मैं अपनी मदर से शादी कर लूँगी, कर लूँगा। Messenger reveals that he brought infant Oedipus from a shepherd of Cithaeron to Polybus and Merope. अब उसी मैसेंजर ने एक सच बताया है कि उसने एक शेफर्ड को दिया था, छोटा सा एक शेफर्ड से लिया था इडिपस जो बिल्कुल छोटा सा था, और किंग पॉलीबस और मेरोप जो उसकी वाइफ थी उसको दिया था। अब जो ओल्ड शेफर्ड था वो present at the death of Laius. अब वो जो शेफर्ड था उसने ही बच्चे को उठाया था और उस मैसेंजर को दिया था और उस मैसेंजर ने ही पॉलीबस और मेरप को दिया था और वो प्रेजेंट भी कहाँ था, जब किंग लुइस की डेथ होती है तो वहाँ भी प्रेजेंट होते हैं। He disclose he carried Oedipus to Polybus, और वो जो शेफर्ड है ओल्ड शेफर्ड, वो ही इस बात का बताता है कि उसने ही उठाया था और इडिपस को और पॉलीबस को दिया था। ठीक है, ऑडिपस को इस टाइम सब कुछ क्लियर हो गया है कि किस तरह वो उसने लाइक अपनी स्टेट से, अपनी ही फेट से बचने के लिए अपनी स्टेट छोड़ी, लेकिन एट the end उसकी अपनी ही मदर से शादी हो गई है। इडिपस जब सारी सिचुएशन को समझ आता है तो भागता है पैलेस की तरफ, जहाँ पे जोकेस्टा हैंग्ड herself and he blinds himself. Jocasta ने अपने आप को वहाँ पे हैंग कर लिया है और जो है एडिपस अपने ही गुनाहों के दुख में या उन सब चीज़ों अपनी ट्रेजिडी की वजह से अपने आप को आँखों में आँखों को अपनी तोड़ देता है और उसको अपने आप को अंधा कर लेता है। ओके, ये जो प्ले है ये एक एक्सेलेंट एग्जांपल है ग्रीक ट्रेजिडी के अंदर। Uh, क्योंकि इसके लाइक बहुत सी ग्रीक ट्रेजिडी की क्वालिटीज़ हैं जो ये फुलफ़िल कर रहा है। इसके अंदर बहुत से लोगों की डेथ हो रही है प्रॉपर इसका प्लॉट है। इसमें एरिस्टोटल ने जो पॉइंट्स दिए हुए हैं लाइक रिवर्सल ऑफ फॉर्चून और इन सब चीज़ों के जितने भी एंशिएंट रूल्स थे उसको फुलफ़िल कर रहा है और एट the end पे ब्लड शेड भी हो रहा है डेथ्स भी हो रही हैं ट्रेजिडी भी हो रही है अ सिंगल पर्सन की सफरिंग भी हैं ये सब क्वालिटीज़ हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्ले के ऊपर। जिसका नाम है Oedipus at Colonus. अब क्या है ईडीपस जो सा है अपने आप को ब्लाइंड कर चुका है बैनिश्ड है wandered attended by his daughter Antigone ठीक है और कहाँ पे है क्लोनस में है टीका में ठीक है। अब लाइक एडिपस की बहुत ही बुरी कंडीशन है और लाइक वो ट्रेजिडी से भी सफ़र कर रहा है और अपनी बेटी के साथ वो अकेला वहाँ पे अपने आप को अंधा करके गलियों में फिर रहा है। He is warned by inhabitant to depart. जो शहर के लोग हैं उन्होंने उसको तो मना कर दिया कि शहर में आने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि उसकी वजह उसकी वजह से ही शहर में इतनी मुसीबत आई है प्लेग आया है और उसकी वजह से इतने लोगों की डेथ हो गई है। Learn from an oracle that this is the spot where he is to die, refuse to go. एक ओरेकल ने उसको बताया था कि उसने इस शहर के अंदर इस जगह पे डेथ होनी है तो वो वहाँ को छोड़ना नहीं चाहता। अब इडिपस ने अपील की है थीसियस किंग ऑफ एथेंस से। क्या की है कि लाइक प्लीज़ मुझे थोड़ी सी जगह दी जाए और मेरी आखिरी रसूमात सही से की जाएं। तो जो किंग ऑफ थीसियस है किंग किंग ऑफ एथेंस वो क्या उसको अश्योर कराता है इडिपस ऑफ his protection कि तुम्हें तहफ़्फ़ुज़ भी दिया जाएगा और एक बरियल प्लेस भी दी जाएगी ऑन एटिक सॉइल ठीक है वहाँ की जगह पर आपको एक दफनाने की जगह भी दी जाएगी। Ismene joins Oedipus and tell the dispute between brothers. अब इसमीनी जो दूसरी बेटी है वो एडिपस को ज्वाइन करती है और बताती है कि दोनों भाइयों में झगड़ा हो रहा है। झगड़ा किस लिए हो रहा है कि एडिपस के बाद कौन किंग बनेगा। This news makes Oedipus extremely angry with his son. तो एडिपस को इस बात से बहुत गुस्सा आता है कि हमारी फैमिली इतनी ट्रेजिडी से गुजर रही है और उन दोनों बेटों को अपनी लाइक किंग बनने के लाइक है कौन बनेगा कौन नहीं बनेगा और वो इस चीज़ का झगड़ा कर रहे हैं। उस टाइम क्या है क्रियॉन अराइव्स। उस टाइम में जब ये सब लोग झगड़ रहे हैं तो लाइक क्रियॉन जौन सा है ईडीपस का जुकेस्टा का भाई वो टेम्परेरी तौर पे किंग बना हुआ है और वो वहाँ पर आ गया है।
When he is about to seize, Theseus invent, uh, in, intervenes, rescue uh, Oedipus, Antigone and Ismene. जैसे ही क्रियोन इसको एडिपस को जेल में डालना चाह रहा था या पकड़ना चाह रहा था, उसी टाइम किंग थीसियस आ जाता है और वो उनको रोक लेता है और रेस्क्यू किस किस को करता है? ईडीपस और दोनों बेटियों को वो सेफली लेकर जाता है। पोलिनीसियस आता है उसके बाद और वो आ, क्या करता है अपनी माफ़ी मांगता है अपने बाप से और उसको कहता है कि मेरी फेवर करो क्योंकि उसने अपने भाई से लड़ाई करनी है। और वो जो पोलिनीसियस है अपने भाई इटिक्लीसी इटिक्लीसियस के साथ लड़ाई करने के लिए अपने बाप से फेवर मांग रहा है। एडिपस को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है पोलिनीसियस पे और वो उसको स्क्रॉल करता है डांटता है। Curse that they would die by each other's hand. और इसी गुस्से के अंदर ईडीपस उनको कर्स करता है, बददुआ देता है कि तुम दोनों भाई एक दूसरे के हाथों ही मरोगे। Peals of thunders warn Oedipus he is about to die. अब लाइक ये एक सिग्निफिकेंट वॉइस थी थंडर की, उससे ईडीपस को पता चलता है कि उसका टाइम आ गया है मरने का। ही ब्लेसेस his daughter और एक लोनली स्पेस के अंदर चला जाता है and bore away to the gods और उसकी रूह चली जाती है गॉड्स लाइक हेवंस के अंदर या जो भी है नेक्स्ट वर्ल्ड उसमें चली जाती है और वो अपनी बेटियों को ब्लेस कर कर जाता है। अब बारी आती है आख इस ट्रायोलॉजी की आखिरी प्ले की जो है एंटिगनी। एंटिगनी अब आपको पता चल रहा है कि वो किंग की बेटी का नाम है। अब जब ये प्ले स्टार्ट होता है तो Creon is the ruler of Thebes. क्यों थीब्स का रूलर है? क्योंकि बाकी आपस में लड़ रहे हैं या कन्फ्लिक्ट्स में हैं, लेकिन क्रियोन इस टाइम जो सा है थीब्स का रूलर है। क्रियोन है और दोनों भाइयों की आपस में डेथ हो गई है। Creon has forbidden the burial of the body of Polynices. ठीक है, क्यों पॉलिनीसियस की बॉडी की बरियल को मना किया है? क्योंकि पॉलिनीसियस ने थीब्स पे हमला किया था और लाइक जो दूसरा भाई था उसने डिफेंड करने की कोशिश की थी सिटी को, तो इसलिए क्रियोन ने ऑर्डर दिया है कि पॉलिनीसियस को जो है कोई भी दफनाएगा नहीं। Dis disobeying means plenty of death. जो इस ऑर्डर को, क्रियोन के ऑर्डर को डिसओबे करेगा उसको सज़ा क्या, मौत, सज़ा, मौत की सज़ा मिलेगी। Antigone makes her mind to dis- uh, disobey king and perform the free, uh, funeral rites of her brother. Antigone अपना माइंड बनाती है कि वो अपने किंग को डिसओबे करेगी और अपने भाई को आखिरी रसूमात पूरी करेगी। Antigone is caught doing this. वो ये करते हुए पकड़ी जाती है, ब्रॉट बिफोर the king, और उसको किंग के, किंग जौन सा है क्रियोन है उसके सामने लाया जाता है। He defends her action as being in accordance with the higher laws of God.
जो एंटिगनी है वो अपने काम को, अपने लाइक इस जुर्म को किस तरह जस्टिफाई करती है, वो कहती है कि खुदाओं ने ये हुक्म दिया हुआ है कि हमें मरने वालों की बॉडीज़ को दफनाना चाहिए, तो उसने उस खुदाओं को फॉलो करते हुए अपने भाई को बरी करने की कोशिश की है और उसको वो like accordance with the higher laws of God, ठीक है, वो अपने काम को इस तरह जस्टिफाई करती है। He orders to uh, shut uh, her alive in the cave to die. ठीक है, वो ऑर्डर देता है कि लाइक uh, उसको एंटिगनी को uh, ज़िंदा uh, एक केव में बंद कर दिया जाए और वहाँ पर उसको खाना और पानी ना दी जाए और वो उसी तरह भूख से ही मर जाए। Ismene earlier refused but now claims her share in the act and plenty but is treated as insane. Ismene पहले कहती है कि उसका कोई ताल्लुक नहीं है जो एंटिगनी ने किया और उसकी कोई उसने हेल्प नहीं की, लेकिन जब वो अपनी बहन को देखती है और मतलब उसको वो कहती है कि नहीं मैंने उसका हेल्प की थी और वो चाहती है कि उसको भी उसी तरह मार दिया जाए, लेकिन क्रियॉन उसको पागल करार दे देते हैं। Haemon pleads for Antigone but in vain. Haemon जो सा है वो लाइक किंग क्रियॉन का बेटा है, वो उसको एंटिगनी बहुत पसंद है और वो क्या है उसकी अपने फादर के लिए लाइक प्लीड करता है, मिन्नत करता है, लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं होता। जब हेमन का फादर क्रियॉन उसकी बात नहीं सुनता तो वो हेमन वहाँ से जाने से पहले warns his father that he will die with her. ठीक है, वो हेल्पलेस होकर अपने फादर को बता देता है कि अगर एंटिगनी को कुछ हुआ तो वो उसके साथ भी मर जाएगा। थ्रीसीयस जो ये ब्लाइंड प्रॉफिट है वो warns Creon consequences of violation of divine law. वो क्रियॉन को वार्न करता है कि अगर तुम डिवाइन पावर्स, खुदाई ताकतों को वायलेट करोगे या उसके अगेंस्ट जाओगे तो नताइज बहुत बुरे होंगे। Creon rushed cave where Antigone is imprisoned. ठीक है, क्रियॉन जो सा भागता है एंटिगनी को बचाने के लिए ताकि वो इन अजाब वगैरह से या जो कुछ बुरा होने वाला है उससे बच जाए, लेकिन वहाँ जाता है तो Haemon collapsing with the dead body of Antigone as Antigone hanged herself. जो हेमन है वो जाके टकराता है किससे, एंटिगनी की डेड बॉडी से, क्योंकि एंटिगनी ने अपने आप को लटका कर फांसी लेके मर गई है। तो जो हेमन अटैक्ड क्रियोन, अब हेमन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो अपने फादर पे ही अटैक कर, कर देता है, बट किल्स हिमसेल्फ। और मिस्टेकनली क्या होता है, वो अपने आप को ही चोट पहुंचा, नुकसान पहुंचा के मर जाता है। Creon's return to the palace and find Eurydice has taken her own life in despair. Creon जब वो घर पहुंचता है तो उसको पता चलता है उसकी जो वाइफ है उसने भी अपने बेटे की मौत का सुनकर अपनी जान ले ली है इन सब चीज़ों की वजह से।